Hello everyone, welcome back to your YouTube channel for creative studies. आज इस सेशन के माध्यम से हम लोग देखेंगे BPCS 187 के लिए यूनिट टू, इकाई number two, chapter number two. Okay guys, जैसा कि यूनिट टू का नाम है मानव संसाधन विकास। ये जो हम लोग यूनिट वन अभी तक हम लोग देख चुके हैं, जो भी अभी तक यूनिट वन कवर नहीं किए हैं उसको कर लीजिए। उसका एक प्लेलिस्ट बना दिया गया है BPCS 187 important question with answer के नेम से, और उसका प्लेलिस्ट का लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और कमेंट बॉक्स में पिन किया हुआ सबसे ऊपर में मिल जाएगा। आप उस लिंक की सहायता से आप आसानी तरीके से सारी की सारी क्लासेस कर सकते हैं। चलिए, जैसा कि आज जो हम लोग यूनिट टू को कवर करेंगे, इसमें देखिए ये इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा इस सेशन का, ओके ना। इसमें देखिए कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक्स हैं, उस पर उस पर डिस्कस करेंगे। जैसे कि गाइस इसमें देखिए कुछ टॉपिक्स के बारे में, देखिए यहाँ मैं जूम कर देता हूँ। देखिए इसमें टू पॉइंट टू पे कहता है मानव संसाधन विकास का स्वरूप, उसके बाद कहता है आगे मानव संसाधन विकास के अभिलक्षण, उसके बाद उसका विकास, उसका महत्व और लाभ, उसके बाद उसका कार्य और मानव संसाधन के व्यवसायों की भूमिका। इसमें देखा जाए तो सारे के सारे जो ना इम्पोर्टेंट है, इसमें आपको इसमें से कोई एक जरूर देखने को मिलेगी एग्जाम में। जैसे कि गाइस मैं जानकारी के लिए बता दूं, आपके एग्जाम में जो है, आपके असाइनमेंट के एग्जाम में जो है ना आपके टू पॉइंट थ्री क्वेश्चन आया हुआ है, पूछा जा चुका है मानव संसाधन विकास के कार्य। ओके, तो इससे जो ना आपका कम से कम एक क्वेश्चन देखने को मिल सकती है। और जैसे कि गाइस मैं बता दूं कि ये सब्जेक्ट जो ना आपके फिफ्टी मार्क्स के एग्जाम में आएंगे, ओके ना, फिफ्टी मार्क्स का पेपर होगा टू आवर टू आवर का। ओके, इसमें देखिए गाइस अगर हम लोग एक ही सेशन में इसको कवर करना करने की कोशिश करेंगे तो बहुत ही ज़्यादा लॉन्ग हो जाएगा, क्योंकि इसमें जो ना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट भैया और समय देना होगा। तो इसलिए हम लोग ऐसा करेंगे, इसको दो पार्ट में डिवाइड कर देंगे। जैसे कि एक पार्ट में आपको तीन और उसके एक पार्ट में तीन, ये इस तरह से करेंगे तो हम लोग आसानी तरीके से समझेंगे और बेहतर करने की कोई प्रयास करेंगे। ओके, तो आज हम लोग इस सेशन के माध्यम से थ्री टॉपिक्स को कवर करेंगे, उसके बाद नेक्स्ट सेशन में हम लोग थ्री टॉपिक्स कवर कर देंगे, हो जाएगा। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। जैसे कि टू पॉइंट टू में क्या कहता है मानव संसाधन विकास का स्वरूप, इसको देखेंगे। और यूनिट वन को जो भी नहीं किए हैं कंप्लीट उसको कर लीजिए, क्योंकि उससे रिलेटेड ही इसमें है, तो इससे आपको काफ़ी हेल्प होगा उससे एक यूनिट वन से। जैसे यहाँ पे चर्चा की गई है, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे मानव संसाधन विकास का स्वरूप, इसमें देखिए क्या कहा जा रहा है, सुनिए ध्यानपूर्वक आप सभी। इसमें देखिए क्या कहा जा रहा है, पिछली इकाई में हमने मानव संसाधन प्रबंधन के विभिन्न प्रकारों पर चर्चा की थी। जैसे कि यूनिट वन में जो ना मानव संसाधन प्रबंधन के बारे में बताया गया, तो उसके प्रकार क्या हैं, लक्षण क्या हैं, उसके विकास की किस तरह से विकास किया, इस बारे में चर्चा कर चुकी है यूनिट वन में। तो आप सभी यूनिट वन को जरूर देख लीजिएगा। ओके, इस मानव संसाधन विकास का सारा ध्यान मानव संसाधनों के विकास पर होता है। ये जो है अभी यूनिट टू में जो मानव संसाधन का विकास है, ये खास तौर पर हम लोग संसाधनों के विकास पर फोकस किया गया है कि किस प्रकार संसाधन की योग्यताओं एवं कौशल प्राप्त कर सकेंगे कि संगठन अपने लक्ष्यों और उद्देश्यों को प्राप्त कर सके। किस तरह से हम लोग संसाधन का उपयोग मतलब योग्यता के रूप में कैपेबिलिटीज, उसके बाद कौशल स्किल्स प्राप्त करेंगे, जिससे कि जो है उसके समूह संगठन अपने लक्ष्यों को जो है अपने एम को अपने उद्देश्यों को प्राप्त कर सके, इसके बारे में इस यूनिट में, इस सेशन में चर्चा करेगा, करा जाएगा। ओके, अतः मानव संसाधन विकास का मुख्य आग्रह इसी पर रहेगा, कर्मियों की अपनी संभावनाओं को पाने और कौशल और योग्यता बढ़ाने में सहायता की जाए ताकि वे संगठन में अपनी वर्तमान एवं भावी भूमिकाएं प्रभावी रूप से निभा सके। ये जो इसमें अतः मानव जो है, मानव संसाधन विकास जो है, एचआरडी जो है, इसमें जो है ना किस तरह से योग्यताएं और कौशल को हम लोग विकास करने की सहायता करेंगे जिससे कि जो आने वाले ये वर्तमान समय में और उसके आने वाले जो है भविष्य के लिए जो है ना हम लोग प्रभावी तरीके से भूमिका निभा सकेंगे। ओके, उसके बाद मानव संसाधन विकास का विकास मुख्यतः किसी संगठन में कर्म कर्मियों की वर्तमान एवं भावी कार्य संबंधी जरूरतों को पूरा करने की योग्यता एवं कौशल पर केंद्रित कर रहता है। ये जो मानव संसाधन प्रबंधन, मानव संसाधन का विकास जो है मुख्य तौर पर किससे विकास हो सकता है, या तो संगठन में जो है, समूह में जो कर कर्मियां हैं, जो कर्मचारी हैं, जो स्टाफ्स हैं, उसके जो वर्तमान जो प्रेजेंट टाइम में जो कार्य कर रहे हैं, उसके बाद फ्यूचर में जो किस तरह से भविष्य के बारे में सोच के कार्य कर रहे हैं, उससे रिलेटेड ही इससे जो है ना इसकी योग्यता एवं स्किल को डेवलपमेंट करते हैं, इसको केंद्रित करते हैं। ओके, तो आगे कहा जा रहा है, देखिए आगे क्या कह रहा है, मानव संसाधन विकास की व्याख्या उस प्रक्रिया के रूप में हो सकती है जिसमें कर्मियों के कार्य निष्पादन को बढ़ावा दे सक दे सकने वाली उसकी क्षमताओं का विकास एवं संप्रदाय संप्राप्ति शामिल हो। ये जो है मानव संसाधन के विकास जो है उसकी व्याख्या इस प्रकार हम लोग कर सकते हैं जिससे कि उस उसके जो कर्मी कर्मी होते हैं, जो संगठन समूह जो है, अगर मान के चलिए कोई ऑफिस में विभाग में जो कर्मचारी हैं, जो स्टाफ्स हैं, वो कार्य को किस तरह से निष्पादन कर रहा है, किस तरह से कर रहा है, जिससे कि उसको बढ़ावा मिल सके, उत्साहित कर सके, ओके, इंकरेज कर सके, और उसके बाद उसकी जो कैपेबिलिटीज है, क्षमताएं हैं, उसके बाद उसकी विकास करेगा और उसको संप्राप्ति मतलब कि रेवेन्यू उसको जो प्राप्ति होगी, यानी ये सभी चीज़ें शामिल है। उसकी क्षमता हो गया, उसका रेवेन्यू हो गया, संप्राप्ति हो गया, ये सभी उसमें शामिल है। ओके, इस कार्य प्रशिक्षण कार्यक्रमों एवं विकास पाठ्यक्रमों आदि द्वारा किया जा सकता है। जैसे कि ये थिंकर और विचारक जो है, साइंटिस्ट जो है वर्नर और डी सिमोन, इन्होंने कहा है मानव संसाधन विकास की ये परिभाषा दी है कि ये किसी संगठन द्वारा अपने सदस्यों को ऐसे अवसर प्रदान करने की व्यवस्थित एवं नियोजित गतिविधियां हैं जो उन्हें वर्तमान एवं भावी कार्यों की मांगों को पूरा करने के लिए आवश्यक कौशल प्राप्त कर सका है, करा सके हैं। देखिए मानव संसाधन विकास का जो है एक नॉर्मल सा परिभाषा दिया है, वो कौन, वर्नर और डी सिमोन। इसका कहने का मतलब यह है कि जो संगठन है, समूह होती है, जो कमेटी होती है, उसमें जो भी सदस्य होते हैं, ओके, उसमें जो भी सदस्य होते हैं वो उसको इस तरह से अवसर, उस तरह से ऑफर दिया जाता है जिससे कि जो वो अपने गतिविधि को, अपने जो काम करने की क्षमताएं हैं उसको जो ना आगे प्रोग्रेस करेगा। उसके बाद जो वर्तमान समय में, प्रेजेंट टाइम में, उसके बाद अपना फ्यूचर सोच के जो ना किस तरह से उसकी जो है आवश्यक जो भी चीज़ें हैं, जो संसाधन होती है, जैसे पर्यावरण हो गया और बहुत सारी चीज़ें हैं जिसको आवश्यक होती है। इसके बारे में हम लोग उससे सतत विकास के बारे में जिस तरह से होती है ना कि जिस तरह से हम लोग सतत पर्यावरण का इस तरह से उपयोग करेंगे जिससे कि वर्तमान समय भी हो और उसके साथ साथ जो भावी भविष्य के लिए भी वो लाभदायक हो। तो इस तरह से ये मानव संसाधन विकास का भी परिभाषा समझी जा सकती है। ओके, उसके बाद कहा था अतः कर्मियों को अपने कौशल एवं विकास ज्ञान का विकास करने के अवसर दिए जाते हैं। कर्मियों को जो ना अपने स्किल्स को, अपने एजुकेशनल, अपने ज्ञान को, अपने नॉलेज को विकास करने के लिए बहुत सारे अवसर देते हैं, ऑफर दिए जाते हैं, जो न केवल कर्मियों की समग्र स्तरीय निष्पादन, कार्य संप्रेषण और कार्य से संतुष्टि में वृद्धि होगी, बल्कि संगठनात्मक लक्ष्यों एवं उद्देश्यों की प्राप्ति होगी भी योगदान देंगे। इस तरह से चीज़ें जो ज्ञान और कौशल उसको मतलब दे दिया जाएगा तो उसके जो ना कार्य करने के जो क्षमताएं बढ़ जाएगी, उसको मोटिवेशन मिलने लगी, इससे जो ना पूरा उसका विकास तो होगा ही होगा, उसके साथ साथ समूह का विकास होगा। मान के चलिए अगर कोई संगठन है, संगठन में कोई एक व्यक्ति अगर बहुत ही ज़्यादा अच्छा खासा मतलब मेहनत कर रहा, पूरा हंड्रेड परसेंट योगदान दे रहा है, तो वो जो है ना धीरे धीरे वो बहुत ही ज़्यादा वो खुद तो प्रोग्रेस करेगा ही, साथ साथ जो है वो कार्यालय की सभी चीज़ों को, अपने कंपनी को आगे बढ़ाएगा। उसी तरह इसमें भी कहा जा रहा है। ओके, देखिए अब देखिए नेक्स्ट टॉपिक आपका जो है मानव संसाधन विकास के अभिलक्षण, ये भी इंपॉर्टेंट रह सकता है, आपको इसमें से कोई ना कोई एक देखने को मिलेगी, तो आप ध्यानपूर्वक सुनिए। मानव संसाधन विकास के अभिलक्षण क्या कौन कौन से हैं? मानव संसाधन विकास के अभिलक्षण जो ना मुख्य निम्नलिखित है इस प्रकार हैं। इसमें से देखिए फर्स्ट पॉइंट, अब जिस तरह से इसमें आंसर लिखा गया ना, जिस तरह से है, अब इस तरह से ही लिखने की प्रयास करना अगर ये क्वेश्चन आपको मिले, जिस तरह से देखिए पॉइंट वाइज किस तरह से मेंशन किया है, इससे जो ना आपको जो ना यूनिक लगता है, अट्रैक्टिव लगता है, इससे मार्क्स इंक्रीज होने की संभावनाएं ज़्यादा होती है। ओके, तो इसको ध्यान से सुनिए। देखिए फर्स्ट पॉइंट में कहता है ये संगठन में निरंतर चलने वाली व्यवस्थित प्रक्रिया है। ये जो है संगठन समूह जो है लगातार चलने वाली व्यवस्था, ऐसा नहीं कि आज कर दिए, कल छोड़ दिए, परसों छोड़ दिए, एक सप्ताह छोड़ दिए तो फिर आ गए, इससे जो ना कुछ नहीं होने वाला, जहां तक कि वो जो ना माइनस नेगेटिव नकारात्मक में ही जाएगा। इसलिए वो जो ना लगातार चलने वाली व्यवस्था है मानव संसाधन विकास के भी लक्षण। ओके, उसके बाद आगे नेक्स्ट पॉइंट आपका कहा जाता है मानव संसाधन विकास व्यक्ति एवं संगठन दोनों के विकास पर केंद्रित होता है। जैसे कभी जस्ट बताया ना कि कोई कर्मचारी है अगर कार्य कर रहा है, उसको पर्सनली बेनिफिट्स होगा ही होगा, साथ साथ उसके समूह संगठन कमेटी को भी प्रोग्रेस विकास होगा। ओके, उसके नेक्स्ट में कहा जाता है मानव संसाधन विकास मानव संसाधन को संगठन का सर्वाधिक महत्वपूर्ण संसाधन मान मानकर उसी पर केंद्रित आता है। ये मानव संसाधन विकास जो है वो मानव संसाधन विकास को, मानव संसाधन को ही जो है ना एक समूह कमेटी के रूप में उसको बहुत ही ज़्यादा उच्च उच्च स्तर पर उसको मान्यता दी जाती है, महत्वपूर्ण संसाधन मानकर जो है ये जो है मानव संसाधन जिस तरह से है उसका जो विकास करने के एक महत्वपूर्ण स्रोत के रूप में उसको मान्यता दी जाती है और उसको मानकर केंद्रित किया जाता है कि सबसे बड़ा मेरा ये ना महत्वपूर्ण सर्वाधिक महत्वपूर्ण वाली संसाधन यही है। कौन है? मानव संसाधन ही है।
ओके, उसके बाद कहा जाता है नेक्स्ट पॉइंट में आपका मानव संसाधन विकास कार्य मुख्यतः कर्मियों की दक्षताओं और संभावनाओं के संवर्धन पर केंद्रित रहते हैं ताकि वे अपने कार्य पर्याप्त रूप से दक्षतापूर्वक करने में योग्य बन सके। ये मानव संसाधन विकास का जो मुख्यतः कार्य होती है, जो कार्यालय कर्म कर्मियों होते हैं उसकी दक्षताओं की संभावना और दक्षता होती है, उसके तो उसकी संभावना यानी जो कार्य करने की जो भी करता है उसको जो किस तरह से कर रहा है, उसके बाद उसकी जो संभावनाएं हैं यानी इसका रिजल्ट किस तरह से हो सकती है, उस पर केंद्रित रहते हैं ताकि वे अपने कार्य पर्याप्त रूप से दक्ष दक्षतापूर्वक करने में योग्य। जैसे कोई कंपनी में ही हो, कंपनी में स्टाफ सब आप जो मीटिंग करती है संगठन रूप में कि ये कंपनी में अगर हम इन्वेस्ट करेंगे तो इतना बेनिफिट्स होने वाला, ये लॉस होने वाला। आप सभी देखे ही होंगे, आप मूवी में भी देखे होंगे कि बहुत सारे कंपनी जो ना आके कमेटी के रूप में मतलब डिस्कस करते हैं आपस में, उसी तरह से इसमें भी समझ सकते हैं। ओके, उसके नेक्स्ट वन आपका जगह मानव संसाधन विकास कर्मी संभावनाओं के अधिकतम प्रयोग को रेखांकित करता है ताकि वे अपने वैयक्तिक एवं संगठन लक्ष्यों को प्राप्त कर सकें। वो जो है ना मानव संसाधन जो विकास की जो है एक जो कर्मी होती है, संभावना यानी कि ऐसा करेंगे तो ऐसा हो सकता है, ओके, तो उस पर जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग करने की कोशिश करता है ताकि वो अपने लक्ष्य जो है, लक्ष्य को, उसके उद्देश्य को एक पर्सनली रूप से, संगठन के रूप से, इस कमेटी के रूप से उसको प्राप्त कर सके। ओके, नेक्स्ट वन आपका जगह मानव संसाधन विकास कर्मियों के बीच सकारात्मक पारस्परिक संबंधों का विकास को बढ़ावा दे सकता है। मानव संसाधन के विकास के लिए जो है उसके कर्मी जो होते हैं, उसके कार्यालय के कर्मी जो होते हैं, उसके बीच जो है पॉजिटिव थिंकिंग वाले रिलेशन होनी चाहिए, उसको विकास को बढ़ावा देती है। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आपका रहेगा यह संगठन में एक सकारात्मक वातावरण की रचना करता है जो कर्मी योग्यता विकास को बढ़ा देता है। ये देखिए, कोई संगठन है उसमें जो ना अगर स्टाफ्स हैं, स्टाफ्स को उसको सकारात्मक वातावरण देंगे। मान के चलिए अगर व्यापार कर रहे हैं, कर्मचारी हैं, कार्यालय में ही हैं, प्राइवेट से ही हैं, यदि हम लोग उसको तनख्वाह ही नहीं देंगे तो वो किस तरह से कार्य करेगा। इस तरह से वही कहा जाता है, उसको सकारात्मक वातावरण की रचना करता है, आपको सही तरीके से सभी सुविधाएं दी जाती है ताकि हमारे कार्यालय में, हमारे ऑफिस में जो ना हमारी कंपनी को प्रोग्रेस करे। इस तरह से इसमें भी कहा जा सकता है संगठन में सकारात्मक वातावरण की रचना करता है ताकि जो वो कर्मी होते हैं वो अपनी योग्यता का विकास को बढ़ावा देगा, वो ज़्यादा से ज़्यादा अपनी योग्यता को बढ़ावा देगा, अपने योग्यता में जो है ज़्यादा से ज़्यादा प्रोग्रेस करेगा और इससे कंपनी को भी बेनिफिट्स होगी। ठीक है, और नेक्स्ट टॉपिक आपका, नेक्स्ट पॉइंट आपका जगह रहा मानव संसाधन विकास कार्य संगठन में सकारात्मक पूर्ण संस्कृति को विकसित करते हैं जो सीखने, वरिष्ठ एवं कनिष्ठ कर्मियों के बीच सकारात्मक पारस्परिक संबंधों का विकास करते हैं, कर्मियों में संगठन से लगाव उत्पन्न करते हैं, कर्मी संप्रेषण को बढ़ाते हैं और कर्मी के जीवन कार्य जीवन गुणवत्ता को उच्च स्तर पर ले जा सकते हैं।
सेम वही बातें हैं जैसे तरह से डिस्कस किए, वो कर्मचारी में जो जिसमें सकारात्मक संस्कृति को विकसित करेगी, उसके बाद फिर वो प्रोग्रेस करेगा, वो स्टाफ भी प्रोग्रेस करेगा, साथ साथ कंपनी भी प्रोग्रेस का, इस तरह से बातें हैं। तो ये अभिलक्षण भी हो गया, तो इसको इस तरह से आप मेंशन कर सकते हैं बे, बेहतरीन तरीके से, ओके ना। उसके नेक्स्ट टॉपिक आपका जाएगा मानव संसाधन विकास का विकास, मानव संसाधन विकास का विकास, ओके, मानव संसाधन विकास का विकास किस तरह से इसका विकास हुआ इसके बारे में देखिए आप सभी सुनिए। इसमें कहा जाता है मानव संसाधन विकास का अपना प्रादुर्भाव 18वीं शताब्दी में प्रारंभ कार्य पर प्रशिक्षण में पाया जाता है। ये प्रादुर्भाव मतलब क्या होता है, उत्पत्ति, जन्म, ओके, उद्घाटन, समझ रहे हैं। मानव संसाधन विकास का स्थापना, उद्घाटन, जन्म, उत्पत्ति 18वीं शताब्दी के प्रारंभ में कार्य पर प्रशिक्षण करने के में पाया गया है। ये जो कार्य जो कर रहे थे उसमें प्रशिक्षण जो कर रहे थे उसके में पाया गया है, ठीक है। उसके बाद देखिए विकास के बारे में कहा जा रहा है, इसका धीरे से कब जन्म हुआ, उसके बाद किस तरह से ये बड़ा हुआ बड़ा हुआ, उसके बाद युवा हुआ, युवा के बाद बूढ़ा हुआ, उसी के बारे में मतलब बताया जा रहा है ना। वैसे ये पदबंध मानव संसाधन विकास 1980 के दशक से ही प्रयोग में आया है। ऐसे जो नहीं ये पदबंध जो है मानव विकास, मानव संसाधन विकास जो है 1980 के दशक से ही है। उसके बाद इसमें जो ना वर्नर और डी सिमोन ये 2012 में बताया था ये, ओके। 18वीं सदी में, में अधिकतम गृह गृहोपयोगी चीज़ों का निर्माण कर कारीगर करते थे, जिनकी अपनी अपनी छोटी छोटी दुकानें होती थी। यह कारीगर फर्नीचर, परिधान आदि अनेक घरेलू उपयोग की चीज़ें बनाने में लगे रहते थे। ये जो मानव संसाधन विका, विकास के जो है ना, जो भी कर्मचारी हैं, जो भी लोग हैं, जो भी है ना, ये अपना गृह के लोग जो, जैसे कि आपका घर में पलंग हो गया, टेबल, कुर्सी, यही सब चीज़ें बनाने के लिए फर्नीचर के रूप में, परिधान के रूप में, ये सभी घरेलू चीज़ों का उपयोग करने में बने रहते थे, बनाए रहते थे चीज़ों में, ठीक है। ये कारीगर प्रायः कुछ कर्मचारी भी कार्य पर रख लेते थे जिन्हें प्रशिक्षण दिया जाना आवश्यक होता था। देखिए कारीगर जो थे अपने कुछ कर्मचारी को भी रखते थे, जिससे कि उसका जो ना एक तो उसका दुकान या फर्नीचर की जो शॉप होती है उसमें प्रोग्रेस होगी, और साथ साथ जो है नए नए लोगों को जो है ना ये जानकारी प्राप्त होगी किस तरह से बनाया जाता है, किस तरह से उसको प्रशिक्षण दिया जाता है, ओके ना। उसके बाद ये ट्रेनिंग दिया जाता है, ओके। उन्हें नाम मात्र या सुन प्राय वेतन ही मिलते थे। देखिए अगर एक बात है, अगर आप जो है ना कोई भी चीज़ों में कार्य करने जाएंगे, अगर आप जॉब ही करने जाएंगे, कि चलिए ऐसे छोटा मोटा मजदूरी टाइप का जॉब जिसमें आपका मान के चलिए फर्नीचर हो या कोई बिजली वाला मतलब बिजली का जो है ना आपको मिस्त्री बनने हो, इस तरह की चीज़ें जो आप अगर नए नए जाओगे ना, अगर आपके पास कुछ भी जानकारी नहीं है तो उस समय आपको तनख्वाह नहीं मिलेगी, आपको काम करवाया जाएगा उल्टा, जहाँ तक कि आपसे लिया जा सकता है, क्योंकि आपको उसको सीखना है। फर्नीचर में किस तरह से चेयर बनाया जाता है, किस तरह से पलंग बनाया जाता है, उसके डिजाइन किस तरह से तैयार कर सकते हैं, उसको
बनाने के लिए आपको सीखना होगा। सीखने के लिए उल्टा आपको पैसा दे सकता है, लेकिन ऐसा बहुत कम होता है, क्योंकि उसका जो ना जो मालिक होते हैं उसको भी इससे बेनिफिट होता है, आपका सहयोग मिल जाता है, हाथ बटाना मिल जाता है। तो आपको जो ना या तो नहीं नहीं के बराबर वेतन मिलेगी, या तो कुछ हो सकता है कि खाने पीने के लिए मिल सकता है, बस ज़्यादा कुछ नहीं। उसका जब आप टैलेंट बन जाएंगे, टैलेंटेड हो जाएंगे, तो आपका वेतन फिक्स हो जाएगा और ज-, और अच्छा प्रोग्रेस करोगे तो आपके वेतन में भी विकास होगा। ओके, देखिए नेक्स्ट में कहा जाता है, ये आगे कहा जा रहा है, ये कर्मी उन कारीगरों के पास बिना भुगतान पाए भी उस समय तक कार्य करते रहते हैं जब तक वह कार्य में पूरी कुशलता अर्जित नहीं कर सकते। जैसे मैंने बताया भैया, एक, एक बार कार्य को पूरी तरह सीख कर उसे कारीगर की नौकरी छोड़ देते। जैसे आप सीख गए तो आपको सिर्फ सीखना था, उसके बाद कार्य छोड़ के आप खुद का बिजनेस बना सकते हैं, खुद का जो है ना अपना कार्य खो-, खोल सकते हैं। ओके, तो यही सभी चीज़ें हैं आपको बताया जा रहा है। उसके बाद देखिए ऐसे नए कारीगरों की संख्या में निरंतर वृद्धि हो रही है। ऐसे ऐसे जो ना अब बहुत सारे देखेंगे। देखिए एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, मेरे पापा भी बिजनेसमैन ही हैं, तो उसमें से ना बहुत सारे स्टाफ्स जो हैं वो मेरे यहाँ आए, उसका सीखे भी हैं। मैं इसका जीता जागता उदाहरण मैंने देखा हूँ, इसलिए मैं इसका एग्जाम्पल बेहतर दे पाया हूँ। तो उसमें जो है मेरे पापा के साथ काम किए उन्होंने, ज़्यादा से ज़्यादा मतलब दस रुपया, पचास रुपया, सौ रुपया पर डे देते थे, ठीक है। तो आज जो है ना वही लड़का सब स्टाफ सब जो मेरे यहाँ काम कर रहा था, तो अभी जो है वो सब मेरे यहाँ सीख के वो खुद का बिजनेस वो ना मतलब छोटा मोटा ही स्टार्ट कर चुका है अभी। ओके, स्टार्ट कर दिया है, स्टार्ट कर रहा है, धीरे धीरे वो भी प्रोग्रेस कर रहा है। ओके, यही एग्जाम्पल है, मैं इसका सीधा अच्छा एग्जाम्पल मैंने, मैंने देखा है। ओके, यही बात बताया जा रहा है। उसके बाद कहा जाता है ऐसे नहीं करोगे। ऐसी स्थिति के नियमन के लिए वरिष्ठ कारीगरों ने एक अनुत्पादीकरण तंत्र की रचना की जो पूर्व शिष्यों के उत्पादों की गुणवत्ता, कार्य की घंटों आदि पर ध्यान रखता था। ओके, धीरे धीरे यह कारीगर संगठन अधिक शक्तिशाली होते गए और उनका सामना करने के लिए वरिष्ठ कारीगरों ने अपने स्वेच्छासेवी संगठन बना लिए। ये जो है ना धीरे धीरे जो है ना जैसे जैसे कारीगर का संगठन अधिक शक्तिशाली होने लगा, प्रोग्रेस करने लगा, और उसके बाद जो उसका मान सामना जो है ना करने के लिए आखिर जैसे मान के स्टाफ ही हैं उसका जो टक्कर पे आ जाए तो इस तरह से जो है वो कनिष्ठ कारीगरों ने अपनी स्वेच्छा के लिए, अपने पर्सनली निजी के लिए संगठन बना लिया और बहुत सारी संगठन होती है, ठीक है ना। कहा जाता है कि ये स्वेच्छा सेवी संगठन आज के श्रमिक का प्रारंभिक स्वरूप थे। कहा जाता है कि ये जो है ना स्वैच्छिक सेवी जो है ना आज के जो संगठन है उसके लिए श्रमिक का प्रारंभिक स्वरूप है, श्रमिक रोजगार के लिए एक उद्घाटन है, ये शुरुआत दौर है। ओके, मानव संसाधन विकास के विकास का आरंभ अठारह सौ नौ में डी विट विकिंटन द्वारा स्थापित व्यावसायिक स्कूल से भी जोड़ा जा जाता है। ये जो मानव संसाधन विकास का जो है इसका उद्घाटन हम लोग कौन से स्कूल से माना जा सकता है? देखिए अठारह सौ नौ ईस्वी में वीटी द्वारा जो ना एक स्कूल है, व्यावसायिक स्कूल जो है जिसे शारीरिक स्कूल भी कहा जाता था, उससे जोड़ा जा सकता है। यह बेरोजगार या किसी न किसी आपराधिक कार्य को लगे रहे अकुशल व्यक्तियों को व्यवसायिक प्रशिक्षण प्रदान करता है। जो बेरोजगार है, जो कार्य नहीं करता है, आपराधिक है, जो अपराध किए हुए हैं, उसको कार्य करने के लिए जो ना उसको स्किल्स डेवलपमेंट करवाता है, इसको प्रशिक्षण दिया जाता है, उसको ट्रेनिंग दिया जाता है इसके माध्यम से। ओके, उसके बाद ऐसे ही स्कूलों ने व्यावसायिक शिक्षा का प्रारंभ किया और उन्हें बेरोजगार एवं आपराधिक कार्यों में लगे रहे लोगों को रोजगार दिया कर कर एक बड़ी सामाजिक समस्या के समाधान का माध्यम बना दिया। ये मानव संसाधन विकास जो है वो एक स्कूल टाइप का ओपन कर दिया, जिसमें जो अपराध किए हुए थे, गुनाह किए हुए थे, उसके बाद जो बेरोजगार थे उसको जो है वो रोजगार दिया, कर कार्य करने के लिए उस जगह दी, उसको संसाधन दिए, जिससे कि ये एक प्रकार का जो ना पूरी समाज का जो ना काफ़ी एक तो बदलाव आया, बदलाव के साथ साथ रोजगार मिला, रोजगार के साथ साथ प्रोग्रेस हुआ। तो ये देखिए कितना विकास किया है इससे, ठीक है। उसके बाद कहा जाता है 19वीं सदी के औद्योगिक क्रांति ने फैक्ट्री स्कूलों का विकास प्रारंभ कर दिया। ये जो 19वीं सदी में औद्योगिक क्रांति हुई थी, औद्योगिक क्रांति मतलब आर्थिक, राजनीतिक, सैनिक, सांस्कृतिक वगैरह में जो बदलाव हुई थी, उस क्रांति ने जो ना फैक्ट्री हुआ गया, स्कूल का, उसका काफ़ी विकास का प्रारंभ कर दिया। ओके, उसके पुराने हाथ के औजारों का स्थान मशीन मशीनों ले रही थी। ये जो ना आप धीरे धीरे आप समझ सकते हैं कि मशीनीकरण होने लगा है। पहले जो हथकरघा होता था, अब जो ना मशीनीकरण होने लगा है। जो कार्य करते थे मजदूर व्यक्ति के लिए जाते जा, लगाए जाते थे, अगर कोई कार्य में 10 आदमी लगते थे, अब मशीन जो अकेले कर सकता है। तो ये सभी चीज़ें हैं, एक बेहतर उत्पादन व्यवस्था बन रही थी। ऐसे में एक अर्धकुशल श्रमिक भी मशीन की सहायता से छोटी दुकानों पर कार्य कर रहे कारीगरों से कहीं अधिक उत्पादन कर सकते थे। ओके ना। हाँ, मशीनों के आधिकारिक प्रयोग ने इंजीनियरों और कुशल मशीन सुधारकों के लिए भी मांग पैदा कर देती है। ओके, ये सभी समझ रहे हैं। इन दशाओं में फैक्ट्री, स्कूलों की कर्मियों और मशीनों पर कार्य करने का प्रशिक्षण देने के लिए स्थापना हुई थी। ये जो है ना, जो भी फैक्ट्री है, जो भी स्कूल हैं, उसमें जो कर्म कर्मियों के लिए जो स्टूडेंट्स आएंगे, मतलब बेरोजगार आएंगे, उसको जो है मशीनों के कार्य करने के लिए जो भी अगर संगठन जिस तरह से स्कूल खोले गए हैं, बिजली का हो, मशीन हो, ये सभी चीज़ों के लिए उसको ट्रेनिंग किया जाता था। ऐसे ही एक स्कूल का हो एंड कंपनी न्यूयॉर्क में होना 1872 में एक दस्तावेज में दर्ज हुआ पाया गया है। ये सभी जो ना एक न्यूयॉर्क में 1872 के दस्तावेज में दर्ज मिला है। ओके, ये सभी चीज़ें हैं। उसके बाद कहा जाता है हेनरी फोर्ड ने 1913 में एक संयोजन तंत्र में बड़े पैमाने पर निर्मित अपनी पहली कार मॉडल टी बाजार में उतारी। ये जो है हेनरी फोर्ड जो है 1913 ईस्वी में अपनी एक कार लॉन्च किया जिसका नाम था मॉडल टी। 1913 ईस्वी में उसने उसने तथा प्रथम विश्व युद्ध ने ऐसी उद्योगशालाओं में भी बड़े स्तर पर सैन्य यांत्रिक के निर्माण में की मांग पैदा कर दी, जहां पहले सामान्य घरेलू उपयोगी वस्तुएं ही बनती थी। ये जो 1913, क्योंकि 1914 ईस्वी में ही प्रथम विश्व युद्ध स्टार्ट हो गई थी, उसमें जो उद्योगशालाएं जो हैं, जो भी जो भी उद्योगशाला थे उसमें जो बड़े बड़े स्तर पर सैन्य यांत्रिकों का निर्माण की मांग पैदा कर दिया कि यहाँ पे सेना सैन्य जो यांत्रिक के रूप में निर्माण करेंगे हम लोग, इसको पैदा निर्माण करने लगा। उसके जो ना इसके सामान्य रूप से जो घरेलू उत्पाद करते थे, जो हथकरघा के रूप में जो घरेलू में जो उत्पाद होते थे वो उपयोग होते थे, उसको बनाया जाता था। इस दशा में अर्धकुशल एवं अकुशल श्रमिकों को प्रशिक्षण देने की जरूरत और बलवती हो गई। ये जो ना अर्धकुशल हो गया, जो हाफ स्किल और अकुशल जो है श्रमिकों को ये प्रशिक्षण देने की जरूरत को बदलती बलवलित बलवती हो गई, ठीक है ना। उसके बाद कहा जाता है मानव संबंध आंदोलन भी उन घटनाक्रमों में है जिन्होंने मानव संसाधन विकास की उद्योगों एवं संगठनों में एक सार्थक आयाम के रूप में स्थापना की है। ये जो मानव संसाधन आंदोलन है उसकी घटना जो भी है, घटनाक्रमों को इस तरह से व्यवस्थित किया जिन्होंने जो ना मानव संसाधन विकास की जो है उसमें जो भी उद्योग हैं, जो भी कमेटी हैं, जो भी बिजनेस हैं, जो भी व्यापार हैं, उसमें एक सार्थक आयाम के रूप में स्थापना किया है। ओके, यह आंदोलन मेरी पार्कर फॉलेट और लिलियन गिलब्रेथ ने प्रारंभ किया था। ये जो है आंदोलन मेरी पार्कर फॉलेट और लिलियन गिलब्रेथ ने प्रारंभ किया था। ओके, इसमें देखिए इस आंदोलन में क्या था, अस्वस्थ कार्य दशाओं, न्यूज मजदूरी एवं उस दुर् दुर्व्यवहार के विरुद्ध था जो फैक्ट्रियों के अकुशल कर्मियों को सहन करने पड़ते थे। ये सब जो है आपका अस्वस्थ कार्य हो गया, न्यूज जो है न्यूज वाले हैं, उसके बाद दुर्व्यवहार करने के जो ना ये सभी का विरुद्ध था। ओके, इस आंदोलन ने मानव संसाधन ने मानवीय पक्ष पर ध्यान आकर्षित किया। ये जो है ये आंदोलन मानव संसाधन विकास के मानवीय जो पर्सनली व्यक्तिगत रूप में जो है उसके उसकी ओर ध्यान आकर्षित किया। इसी संदर्भ में अब्राहम मल्लो प्रतिपादित आवश्यकता अनुक्रम पर भी ध्यान दिया जाता था। उसने उसने इन आवश्यकताओं की बात की, शारीरिक जरूरतें, सुरक्षा की जरूरतें, स्नेह और लगाव की जरूरतें, आत्मसम्मान और स्वयं सिद्धि की जरूरतें। ओके, सिद्धांत यही था कि कार्यस्थल पर कर्मियों की इन जरूरतों का इस अनुक्रम ध्यान रखकर उन्हें संप्रेषित किया जा सकता है। इस आंदोलन में देखिए, इस आंदोलन में यही कहा जा रहा था कि उसके जो पर्सनली जो भी निजी जो भी हैं प्रोग्रेस उसको भी होना चाहिए, तो इसके बारे में आंदोलन दिया गया। उसके बाद ठीक है, उसके बाद कहा जाता है दूसरे विश्व युद्ध ने प्रशिक्षण प्रशिक्षण कार्यक्रमों की संरचना की रचना एवं उनके विक, आगे विकास या विकास होगा, ये की वास लिख दिया, विकास को बहुत बढ़ावा दिया है। ये दूसरे विश्व युद्ध जो है ना, ये प्रशिक्षण जो था मानव संसाधन के जो प्रशिक्षण जो बनाया गया था उसमें जो है काफ़ी विकास को बढ़ावा दिया। उसके बाद प्रतिरक्षा उद्योगों ने तो विशेष रूप से अपने विशिष्ट प्रशिक्षण विभाग स्थापित कर लिए। ये जो ना जो प्रतिरक्षा उद्योगपति थे उन्होंने विशेष रूप से ना प्रशिक्षण विभाग तैयार कर लिया, स्थापित कर लिया। वो प्रशिक्षण विभाग का नाम जो है देखिए, जैसे कि अमेरिका सोसाइटी ASTD की स्थापना 1942 में प्रशिक्षण के व्यवसाय के मानकीकरण के लिए किया गया था। जो ना स्थापना जो ना प्रशिक्षण के विकास व्यवसाय जैसे ट्रेनिंग ट्रेनिंग के लिए जो व्यवसाय था, व्यवसाय के जो ट्रेनिंग था उसको मानकीकरण के लिए बढ़ावा दिया था। देखिए आगे कहा जाता है मानव संसाधन विकास के विकास क्रम में 1960 से 70 दशकों की भूमिका बहुत ही निर्णायक रही है। ये मानव संसाधन विकास के जैसे 1980 की चर्चा हुई थी ना, 1980 में लगभग इसकी उत्पत्ति हुई थी। ये जो है ना 1960 से 70 के समय दशक में काफ़ी ज़्यादा व्यापक रही थी, निर्णायक रही थी, सही रही थी। इन दशकों में कर्मियों को प्रशिक्षित करने एवं उसका मार्गदर्शन करने की आवश्यकता संगठन कार्य में कर्मचारी वर्ग की भागीदारी बढ़ने की दृष्टि से स्वीकार होने लगी। इस दशकों में जो 1960 से 70 के दशक में जो है यहाँ की जो है ना प्रशिक्षित जो ट्रेनिंग के लिए जो उसका मार्गदर्शन था, जो है आपका सही दिशा देने वाले जो इसकी आवश्यकता के रूप में कार्य संगठन कार्य जो है ना उसमें जो कर्मचारी के वर्ग थे, कर्मचारी के अलग अलग प्रकार के वर्ग थे, उसको भागीदारी को काफ़ी ज़्यादा अप्रोच दृष्टि के रूप में समझाया गया। पूर्ववर्ती ATSD का पुनः नामकरण ASTD अर्थात प्रशिक्षण एवं विकास हेतु अमेरिका सोसाइटी, ओके, तो इसका कर दिया। इसने अनेक कॉन्फ्रेंस आयोजित की और उनमें मानव संसाधन विकास पदबंध प्रबंध को मान्यता मिली। ये जो है इन्होंने ASTD जो है ना बहुत सारे कमेटी बनाई, कॉन्फ्रेंस की, सभी लोगों को बुलाया, उसके बाद इन्होंने मानव संसाधन विकास के प्रबंधन को मान्यता दे दी। उसके बाद मानव संसाधन विकास की परिभाषा को 1980 के दशकांत एवं 1990 के दशकारंभ में और आगे स्पष्ट किया। ये जो है मानव विकास की परिभाषा जो है 1980 के बाद और 1990 से पहले के जो है ना इन्होंने दिया था। जैसे पहले हम लोग का मानव विकास संसाधन के जो है परिभाषा को भी देख चुके हैं। उसके बाद दशक 2010 के अंत तक मानव विकास संसाधन के सर्वमान्य पर्याय प्रबंध बन गया। उन्नीस सौ उसके बाद जो है 1990 तक तो इसका परिभाषा बना, उसके 2010 तक जो है ना मानव संसाधन जो है ना एक उसका पदबंध जो है ना बहुत ही सर्वमान्य के रूप में ग्रसित हो गया। ओके, और ASTD ऐसी संस्था का रूप धारण कर गया जिसके सदस्य विश्व भर में फैले हुए थे। ये ASTD जो है ये पूरे विश्व में फैले हुए हैं, ठीक है। तो जितना मैंने आज बोला था कि इस यहाँ तक कंप्लीट करेंगे वहाँ तक हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। और एक और एक सेशन होगा यूनिट टू का, जिससे कि हम लोग कवर कर लेंगे, यूनिट टू पूरे कंप्लीट हो जाएगा। और यूनिट टू आप सभी देख सकते हैं कितनी इंपॉर्टेंट है, सारे के सारे टॉपिक्स बहुत बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसको हम लोग कंप्लीट आप सभी जरूर कीजिएगा और एक हो सके तो एक बार रिविजन कर लीजिएगा। और मेरा एक्सप्लेनेशन कैसा रहा प्लीज़ कमेंट जरूर कीजिएगा। उसके बाद अगर आप मेरा फिर से सुन लेते हैं, सिर्फ सुन लेते हैं ना, तो उससे भी आपका कवर हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। ओके, तो बस आज के सेशन में इतना ही रहने देते हैं। और वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिएगा, अगर जो भी चैनल में न्यू है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को जरूर हिट कीजिएगा ताकि नेक्स्ट पार्ट जैसे भी अपलोड हो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और जो भी दिक्कत हो कमेंट कीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए थैंक यू।